सुधीर मिश्रा और मधुर भंडारकर ने हमको कॉलेज से उठा लिया था। डार्क टाइम्स बहुत मुश्किलें झेली, हमने खून दिया उस पिक्चर में। Karan Johar is the best producer we met in our life. उनसे
हेलो, मैं साक्षी शर्मा और आप देख रहे हैं BollywoodHelpline. दिखते हैं सीधे लेकिन अपने कामों से दे सकते हैं लोगों को मात, है किंग मत समझना वजीर। तो आज हमारे साथ है Taher Shabbir. तो first of all Tahir sir, जैसे कि आपका भी वेब सीरीज़ आया है काला, जो कि काफ़ी पॉपुलर हो रहा है, लोगों को पसंद आ रहा है, लेकिन हम वहाँ से नहीं, हम आपकी शुरुआती दौर से शुरुआत करेंगे कि काला से लेकर और उसके पहले से लेकर क्या कुछ आपकी जर्नी रही, फिल्म इंडस्ट्री आप क्यों चुने, कैसे चुने?
पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा दर्शकों से, यह कमाल का इंट्रोडक्शन दिया है साक्षी ने यार। ये ऐसे इतना अच्छा इंट्रोडक्शन तो मैं खुद अपना नहीं दे पाता कभी। अगली बार मैं हो तो प्लीज़ लिख दीजिएगा मेरे लिए।
Okay, sure.
तो मेरी आ, मेरी जर्नी एक्चुअली बहुत सालों पहले शुरू हुई थी। इंडस्ट्री में भी कई साल हो गए कि मैं अठारह साल का था तब से लगा हुआ हूँ। सुधीर मिश्रा और मधुर भंडारकर ने हमको कॉलेज से उठा लिया था। पर उसके कई उसके भी कई साल पहले जब मैं भिंडी बाज़ार के चाली में रहता था, तो हमारे वहाँ ऐसा था कि एंटरटेनमेंट के लिए कुछ ज़्यादा था नहीं। अभी आप चाली में पले बड़े हो तो अब्बा जो है हमारे फैमिली को हमेशा हफ्ते में कम से कम एक बार ही एक फ़िल्म दिखाई देते थे, फिर कितनी भी वाहियात फिल्म क्यों ना हो, पर हमें फ़िल्मों का बड़ा शौक़ था। आ, कभी कुछ पैसे ज़्यादा थे तो बैल्कनी में बैठते थे, कुछ हफ्ते पैसे कम थे तो स्टॉल में बैठते थे। सो हमारे अमीर गरीब भेदभाव ऐसा सब देख लिया था हमने। और आ, मुझे अभी भी याद है, आ, रंगीला फिल्म थी, मैं कुछ हूँ पाँच साल का, पाँच सात साल का रहा होऊंगा तभी। और आ, सारे जो हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट टाइप के लोग हैं, I think one of the Ambani family कोई तो थे वहाँ पे, शुरू हुई। सो सब गाने थे ये वो। और मैंने नोटिस किया इंटरवल के टाइम पे ना, सब जो हम लोग जो अलग अलग तकलीफ़ें लेके आते हैं, अमीर गरीब सबके घर के में तकलीफ़ तो सबके वहाँ होती है, पर जब वो पर्दा, जब लाइटें बंद होती है और फिल्म शुरू होती है, सब लोग एकजुट हो जाते हैं, you are in one emotion. और फिर इंटरवल के टाइम मैंने नोटिस किया अमीर गरीब सब जाति प्रजाति धर्म के लोग सब एक ही टाइप का वो मुन्ना भाई का लगा रहे हैं, सब लोग डायलॉग बोल रहे हैं। तो मैंने कहा यार ये क्या, ये क्या जादू है, ये क्या मुजस्सिमा है। मैंने कहा I want to be a part of this world के आप आर्ट से पूरी दुनिया बदल सकते हो। आप
इवन वो लोग ये भी नहीं देखते कास्ट कौन से रिलीजन का है, कौन से उसका है, लेकिन लोग तारीफ करते हैं।
एग्जैक्टली। और तारीफ से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं ना आप। जो चीज़, आप कितनी चीज़ें चीज़ें हैं दुनिया में कि लोग एकजुट हो जाते हैं। जैसे एक हो गया देश प्रेम, एक हो गया क्रिकेट हो गया, और सिनेमा और क्रिकेट भी ऐसे नहीं कि रोज़ हो सकता है। सिनेमा आप रोज़ देख सकते हो अगर आप चाहो तो, इतनी सारी फिल्में आती है। और सबसे ज़्यादा है कि आप कुछ क्रिएट कर सकते हो ज़िंदगी भर, आप स्पोर्ट पूरी ज़िंदगी नहीं खेल सकते, आप जुड़े रह सकते हो। तो मैंने कहा ये इस जादू का मुझे हिस्सा बनना है। और मैं बड़ा छोटा था और भिंडी बाज़ार में पला बड़ा, तो जब मैं बोलता था मैं एक दिन ये करूँगा एक दिन, तो मुझे सब लोग टपली मारते, बोला पागल हो गया तू यार। <laughs> You know. और हम बड़ी बड़ी कंजर्वेटिव सोसाइटी से है, तो मैंने परमिशन ली, बहुत मेहनत मुशक्क़त की, आ, फिल्में बना। मेरी, मेरे माँ बाप बहुत सपोर्टिव थे, अम्मी अब्बा ने हमेशा सपोर्ट किया और आ, इस मकाम पर तक पहुंचाया कि मैं जो चाहे कर सकूं। मेरे अब्बा की मिठाई की दुकान भी है, शब्बीर तवक्कल स्वीट्स, भिंडी बाज़ार में। मैंने उनसे कहा कि एक वक्त आएगा जब मैं वापस जाऊंगा, तो मेरा भाई है, मेरी जान मोयद, वो चलाता है और मैं अभी उससे भी जुड़ा हुआ हूँ। So lot of things in my life came together. वहाँ से जो सीखा वो मैंने अप्लाई किया सिनेमा में। एक डॉक्यूमेंट्री बनाई कॉलेज में। कॉलेज हम लोग जाते थे, सिर्फ फिल्में लिखते थे वहाँ पे, बाकी के स्टूडेंट्स पढ़ाई करते थे, हम लोग लिखते थे। और हमने एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाई, it's called documentary on Naxalism.
Okay.
हमने उनका कुछ नाम नहीं दिया क्योंकि लोगों को इंडिया में और बॉम्बे में किसी को पता नहीं था नक्सलिज्म होता क्या है। आपको पता है नक्सलिज्म क्या है?
पता है, लेकिन आप बताओ।
So it was the biggest internal threat country में उस ज़माने में। मैं 2006 की बात कर रहा हूँ। तो जब हमने बनाई फिल्म, बहुत छोटा था, अठारह उन्नीस का था, और सुधीर मिश्रा, और हमने सारी फेस्टिवल्स जीत गए इंडिया में, पूरी फिल्म फेस्ट था, we even went to Bite the Mango abroad, और हम सारी जीतते गए। तो इनको लगा कि हम कुछ सत्ताईस अट्ठाईस साल के लड़के थे, तो हमने कहा नहीं सर हम तो बड़े छोटे। उन्होंने बोला सर ठीक है तो मेरे साथ आ जाओ, लग जाओ काम पे। तो हम सीधे कॉलेज से पहुंच गए सुधीर मिश्रा की ऑफिस में, फोर्टी फोर आराम नगर में। उनके साथ तीन फिल्में की, खोया खोया चांद जो कि बड़ी मशहूर फिल्म है, but unfortunately didn't do well. फिर तेरा क्या होगा जॉनी। पहली फिल्म में हम लोग एडीज़ नंबर नाइन और टेन थे, आशुतोष और मैं दो पार्टनर्स है। नाइन और टेन से हम लोग सीधा एसोसिएट डायरेक्टर बन गए क्योंकि हमारी काबिलियत ज़रा कमाल थी। <laughs> और फिर दूसरी फिल्म की as associate directors, executive producers and second unit directors called Tera Kya Hoga Johnny, जो रिलीज़ नहीं हुई। होपफुली अभी हम कोशिश कर रहे हैं कि अब रिलीज़ हो। फिर एक फिल्म की मुंबई कटिंग, वो, वो भी फिर से रिलीज़ नहीं हुई। तो फिर हमने हाथ जोड़े, हमने बोला सर अब हमसे ना हो पाई, क्योंकि घर पे हमारा प्रेशर बढ़ रहा था। अब्बा बोल रहे थे भाई कितना कमा रहे हो, क्या कर रहे हो, ढाई साल हो गए एक ही पिक्चर हुई है, कर क्या रहे हो। और हमको ऑफर्स बहुत आते थे उस ज़माने पर, हम बड़े लॉयल टाइप के लोग हैं।
लेकिन फिर वो रिलीज़ क्यों नहीं होता था? रिलीज़ हाँ।
पिक्चर वो अभी रिलीज़ के कई कारण हैं, जैसे तेरा क्या होगा जॉनी में आ, कई सारे स्कैम्स हो गए थे फिल्मों के अंदर, अभी पता नहीं किसने क्या किया था, और वो फिल्म किसी ने यूट्यूब पे रिलीज़ ऐसे ही डाल दी, लीक हो गई वो, तो फंस गई।
ओके।
फिर मुंबई कटिंग में Sahara was the main producer, फिर सहारा का तो आप जानते हो, तो उस ज़माने में टफ टाइम हो गया, तो उसकी वजह से वो नहीं हुआ।
उसकी वजह से बहुत सारे लोग अनएम्प्लॉय भी हुए थे।
एग्जैक्टली, तो सहारा का जनरल प्रॉब्लम था, तो वो वो you can't blame anybody.
Yes.
पर उसके बाद प्रॉब्लम ये था कि हम लोग बड़े लॉयल थे आशुतोष और मैं, तो हम लोग ने सर को कभी छोड़ा नहीं। सुधीर सर हमारे एक लौते एक मात्र बॉस रहे पूरी पूरे जीवन में। पर फिर हमें हमारे जैसे हमको रावण ऑफर हुई थी, आर ए वन शाहरुख सर, हम लोग गए थे उस ज़माने में, बॉबी सर ज़िंदा थे, उनको मिले थे, पर हमने उसको ना बोला था। कई फिल्मों को हमने ना कहा, एजेंट विनोद वगैरह को, ये, ये दो फिल्में करने की, और जो हुई नहीं, और पैसे भी बहुत ज़्यादा थे, बड़ी मशहूर फिल्में, मशहूर फिल्म मेकर, पर हम लोग बड़े लॉयल टाइप के लोग हैं।
ओ शिट,
फिर हमने बोला अभी सर अभी जाते हैं, खुदा हाफिज़, और अब नहीं होगा, ना हो पाई हमसे।
अब नहीं होगा।
और फिर हमने एक पिक्चर की, उसका नाम है once upon a time in Mumbai, Milan Luthria के साथ।
ओ हम्म।
That has been the best film experience of our life till today, not in terms of just creativity, जो मज़ा आया उस फिल्म पे, उस फिल्म को बनाने के लिए। हम लोग फर्स्ट एडी थे, हमको सेकंड यूनिट भी दिया, मिलन सर ने बहुत ट्रस्ट किया, आशुतोष और मुझे, uh, अजय सर और इमरान हाशमी, सब लोग ने बहुत मोहब्बत दी, बहुत मोहब्बत से हमारी बात सुनी, तो हमने वो फिल्म एग्जीक्यूट की। uh, फिर आता है जो सबसे डिफ़िकल्ट फिल्म रही हमारे करियर में, it's called Agneepath. Dark times, बहुत मुश्किलें झेली हमने, खून दिया उस पिक्चर में। But I have to say the cast and crew were fabulous. Karan Johar is the best producer we met in our life. उनसे, उनसे बड़ा दिल हमने ज़िंदगी में नहीं देखा है। उन्होंने जो उस डायरेक्टर को दिया, नया डायरेक्टर था, और इसीलिए हम आए फिल्म में, ताकि हमारा एक्सपीरियंस बहुत था as, as ADs also, and we were directing a lot in Bombay, तो हमने कहा हमारी एक्सपर्टीज़ होगी, पर एडीज़ों ने बहुत सहा, हम लोग ने बहुत, we went through a lot as a creative unit.
लेकिन वंस अपॉन टाइम और अग्निपथ में काफ़ी क्रिएटिविटी और इतना फेमस हुआ है वो मूवी, सिर्फ स्टार कास्ट के वजह से नहीं, उसके जो सीन्स है या फिर उसके जो सॉन्ग है या फिर डायलॉग है, सब सबके वजह से वो हिट ही गया है मूवी।
Thank you यार। वो सब हम लोग सब साथ में बैठ के उसका म्यूज़िक पे काम हो रहा था, और एक्सपीरियंसेस कमाल है। वो जो पर्दा पर्दा गाना था, उसके पहले हम कुछ और गाना था, वो गाना अचानक कैंसिल होके फिर अचानक ताबड़तोड़ वो, वो गाना कैसे बना है, वो फिल्मों की अलग कहानी है, वो मिलन सर से पूछेगा।
मैं जब मैं छोटी थी खुद पर्दा पर्दा पे परफॉर्म की थी मैं।
आप, मैं छोटा था, आप कितनी और छोटी थी? मैं भी तब बहुत छोटा था। Don't, we were almost the same age, हाँ, जस्ट सेइंग।
ओ ज़्यादा सच्चाई थी,
then सच सत्य है, ज़्यादा सच है।
ज़्यादा सत्य था।
तो, तो फिर हमने अग्निपथ के बाद हमने हमारे एडी के जूते जो थे हमने हैंग कर दिए। फिर दो फिल्में हम लोग ने सेकंड यूनिट डायरेक्ट की। एक पहली फिल्म थी, अ, भाग मिल्खा भाग, उसके अंदर हमने सारे स्पोर्ट्स जो पोर्शन है वो आशुतोष और मैंने, एंड वैसे मैंने I mean Ashutosh and me, Ashutosh and I have been partner since <clears throat> दो हज़ार, दो हज़ार तीन से जब हम मिले थे पहली बार, तब से हम लोग साथ में काम कर रहे हैं, और अभी तक, आज तक R E T film is our जोड़ है, फेविक्विक, फेविक्विक का जोड़ है, तो कभी नहीं टूटेगा।
Fevicol का जोड़ है, फेविक्विक का जोड़ है, निकलेगा नहीं।
सो, मेरा भाई है वो, मेरे अब्बा हमेशा कहते थे मेरे तीन बेटे, Moeed, me and Ashutosh, that's how close we are. So फिर, अ, अग्निपथ के बाद हमने मिल्खा की as only second unit director. Milkha Singh के बाद हमने फितूर की, thank you to Abhishek Kapoor जिन्होंने एक गाना दिया, हम ही हस्तो जो गाना है वो हमने शूट किया। फिर जो बच्चों के पोर्शंस है फितूर में वो हमने शूट किए।
उसके बाद अराउंड दैट टाइम हमने आर ई टी फिल्म शुरुआत की, इसका आगमन हुआ। uh, फिर मैं एक्टर बना फाइनली। अभी इतनी कहानी के बाद फिर मैं जाके एक्टर बना।
फिर बोले नहीं यार अब मुझे उधर जाना है कैमरे के आगे।
नहीं नहीं ऐसा नहीं तो ऑफर्स तो वही है, ऑफर्स तो पहले मुझे कई डायरेक्टर्स कहते कि यार तू एक्टर क्यों नहीं बनता, पर तब मुझे समझ नहीं आता था।
<laughs>
और uh, मैं
भाई आपका बॉडी भी पर्सनैलिटी सब है एक्टर जैसा है।
हाँ, पर मुझे कभी नहीं लगा। मैंने कहा मैं बड़ा झल्ले टाइप का आदमी हूँ यार, तो मैंने कहा, और वैसे ही नहीं, और मैं एक्टर था एक्चुअली, सॉरी मेरी एक्चुअल जर्नी, ये तो मैंने आपको मेरी फिल्म मेकिंग जर्नी बताई।
यस।
जब मैं छोटा था और भिंडी बाजार में था, the reason I can speak English and the reason why I have a very posh way of speaking according to a lot of people <laughs> है नहीं मुझे, मैं तो, तो झल्ला ही लगता हूँ, क्योंकि क्योंकि मैं, मेरी अम्मी ने मुझे एक बड़ी अच्छी स्कूल में रखा, तालीम बड़ी अच्छी मिली, और प्लस मैं रायल पदामसी के साथ थिएटर करता था, English theatre as a child. तो रायल ने बहुत मदद की मेरी मेरी भाषा को इम्प्रूव करने में, मेरे कॉन्फिडेंस के लिए। सो मैं हमेशा एक्टर तो था ही। और फिर अठारह में मेरी इंगेजमेंट हो गई थी, तो जो मेरी मंगेतर थी, she was not very happy with me acting, तो मैंने उनकी वजह से फिर एक्टिंग नहीं की। और एक बार मैं डायरेक्टर बनने लगा, फिर मुझे इतना शौक भी नहीं था। मैंने कहा यार क्या है, मैं एक मैं कॉन्सेंट्रेट कर रहा था, but then I really I realize that I have a lot to do as an actor. और फिर एक्टर की जो मैं, मेरा जो कॉन्ट्रीब्यूशन है, मैं ऐसी एक्टिंग नहीं करता हूँ, मैं बड़ा मेथड हूँ, बाल की खाल में घुस जाता हूँ मैं हर चीज़ में, मैं बहुत प्रेपरेशन बहुत करता हूँ। जैसे काला में मैंने आपको बताया उस दिन, आ, मैंने दो महीने, भले किरदार थोड़ा छोटा था तब, बिजॉय सर ने रोल बढ़ाया बाद में थोड़ा आई थिंक, बट मैंने उत, मैं उतनी शिद्दत से और लगन से करता हूँ जितना जितना मुझे सत्तर दिन की शूटिंग करनी थी। मेरा शूटिंग मैंने खाली दस बारह दिन की है काला की, बाकी सबने सत्तर दिन की शूटिंग, साठ सत्तर दिन की शूटिंग की होगी, बट मैं लगन उतनी करता हूँ, भले एक दिन का रोल क्यों ना हो। अभी मैं मेरा जो अगला धर्मा का एक शो कर रहा हूँ उसमें भी कैमियो है, but I am working equally hard. तो acting journey was already there. और मैंने एक्टिंग इसलिए नहीं शुरू की क्योंकि यार चलो अभी एक्टर भी बन जाता हूँ, बिकॉज एक मैं साइमल्टेनियसली अग्नि अग्निपथ के बाद मुझे रियलाइजेशन हुआ कि आई कैन डू इट, कि मैं एक्टिंग कर कर सकता हूँ और मुझे करनी चाहिए। एक दो चीज़ मैं वाई आर एफ में पार्क था, एक पिक्चर होने वाली थी धर्मा के साथ, वो भी नहीं हुई। आ, फिर कई घटनाएं घटी, फिर मैंने कहा यार मुझे, और मुझे स्टारडम से ज़्यादा परफॉर्मेंस में ज़्यादा मज़ा आता है। I think stardom is a by product of performance, not the other way round. I don't think कि आपको स्टारडम की वजह से एक्टर बनते हो। आप, आप अगर आप परफॉर्मेंस करते हो आज के ज़माने में आप स्टार बनोगे। जैसे
ऐसा लेकिन अब चेंजेस हो गया है क्योंकि अब लोग परफॉर्मेंस देख रहे हैं, लोग एक्टिंग स्किल देख रहे हैं। पहले तो ऐसा होता था कि चलो बड़े बड़े जो आर्टिस्ट हैं वो लोग की मूवी तो लोग देखने जाते थे, अब लोगों को स्टोरी चाहिए, लोगों को एक्टिंग चाहिए, और यहाँ तक कि सॉन्ग रीमेक मूवी भी हो तो उसमें भी वो लोग को स्टोरी चाहिए, ऐसा होता है।
नहीं, जैसे अभी मैं नाम नहीं लूँगा, बहुत बड़े स्टार्स होगी, पर मैं मिस्टर बच्चन की बात करूँगा क्योंकि मैं I am a huge Dilip Kumar fan. और अगर आप दिलीप सर की फिल्में देखोगे तो यू सी his performance, उनकी कलाकारी बहुत उम्दा है। अगर आप मिस्टर बच्चन को भी देखोगे, you see all his films, his performance is so good, he is such a big star, but his acting is also very good. He is never gone over the top. He is, आप कोई भी फिल्म उठा लो उनकी, जब आप ओवर, आप ओवर द टॉप फिल्में भी उठाओगे, उनकी कलाकारी बहुत उम्दा है। So for me that is what matters, that your acting can lead to stardom. If you just get stardom also that's very good, but for me, because मैं सिनेमा से इतनी मोहब्बत करता हूँ, मैं स्टारडम से इतनी मोहब्बत कभी नहीं की। I think that is my exciting fun of being an actor. और वो सब जब नहीं भी हुआ, ऑल दीज जो बड़ी बड़ी फिल्में जो वर्कआउट नहीं की, फिर भी मैंने ये नहीं कहा कि अभी मैं एक्टिंग नहीं करूँगा। मैं, मुझे हमेशा था कि मैं एक्टिंग करूँगा और किसी कारण के लिए करूँगा। जैसे इसीलिए मैंने टीवी भी किया, क्योंकि एक पहला शो था टीवी पे जो कि औरतों के हित की बात करता था, उसका नाम था निशा और उसके कज़न्स। एक आदमी था जो औरतों को और औरतों को प्रोत्साहित करता है आगे बढ़ने के लिए। सो ऐसे चलो मैं टीवी भी करूँगा। मुझे टीवी कभी करना नहीं था और लोग मुझे टीवी एक्टर टीवी एक्टर बोलते थे। मैंने कहा टीवी एक्टर, मैंने एक टीवी शो किया था यार। नहीं नहीं सर, आपने तो कई सारे शो किए। मतलब कौन से? मैंने निशा और उसके कज़न किया और मैंने बेपनाह में कैमियो किया था क्योंकि मेरे पैसे ख़त्म हो गए थे <laughs> उस साल, हाँ, तो बिकॉज 2018 में। तो मैंने कहा ठीक है, एक महीने का कैमियो है, बहुत सारे पैसे मिल जाएंगे, तो मैंने पैसे कर लिए। और ऑल्सो मुझे जेनिफर विंगेट और हर्षद चोपड़ा दोनों बड़े अच्छे लगते हैं एज एक्टर्स।
लेकिन उस टाइम बेपनाह काफ़ी हाइप था, बहुत हिट था उस।
हिट था, हिट था। नहीं, I got a lot of fame, that's why people are अरे आपने बेपनाह किया। ऐसे सर मैंने एक महीना बेपनाह किया और वो ऊपर वो ट्रायंगल, लव ट्रायंगल इतनी इंटरेस्टिंग हो गई, उन्होंने एक और महीना बढ़ा दिया, सो दो महीने था मैं उस पर। उसके पैसे अभी तक नहीं मिले। सुनील जी को बोलिएगा सिनेविस्टा को दे दे, अगर सुनील जी आप दे रहे हो तो प्लीज़ पैसे दे देना, पैसे के लिए किया था आपका शो,
सुनील सर को स्पेशली टैग करें,
कर दो। हाँ सब लोग टैग करना है इस पर, अच्छा नहीं लगता यार, बहुत मेहनत, हाँ, बहुत, हाँ, बहुत मेहनत करते हैं।
टैगिंग BollywoodHelpline.
नहीं बिकॉज बहुत मेहनत करते हैं एंड यू नो, और नहीं देना है तो बोलो नहीं देना, अब कि पीपल की पुशिंग, हाँ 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 देंगे देंगे देंगे, और फिर करते नहीं है। एनीवे फिर वहाँ फिर एक्टिंग का सिलसिला शुरू हो गया। उसके बीच में हम लोग ने एक सौ छियासठ एड फिल्म्स की एज फर्स्ट एडीज़, वो hundred and sixty six ad films जिसके अंदर हम लोग फर्स्ट एडीज़ थे। एडवर्टाइजिंग का बहुत बड़ा आ, क्या कहते हैं कंट्रीब्यूशन रहा है और सहयोग भी रहा है। It's been a very big contributor because advertising की वजह से हम लोग इंडल्जेंट फिल्म मेकिंग नहीं करते। जो शॉट इतना ही होना चाहिए हम लोग उतना ही शूट करते हैं। हमारी film making as even as an actor मैंने बहुत कुछ सीखा, तो एडवर्टाइजिंग को मैं बहुत श्रेय दूंगा। उस बीच दो तीन शॉर्ट फिल्म्स भी हो गई हमारी। So apart from films, advertising, all this was also going on side by side. फिर जब आर ए टी फिल्म्स हुआ तो आर ए टी फिल्म में हमने प्रीडोमिनेंटली एडवर्टाइजिंग से शुरू किया। आशुतोष और मैं डायरेक्ट करने लगे, रुचि भी direct. Ruchi is our third partner, she is also a mentor.
और जब हम सुधीर के साथ थे तो सुधीर सर सिखाते थे बहुत, पर एक्चुअल जो गाइडेंस देती थी रुचि देती थी वहाँ पे, बिकॉज ऑब्वियसली सुधीर सर को इतना टाइम नहीं होता था, तो रुचि ने सब सिखाया कैसे शेड्यूलिंग होता है, क्या होता है क्या नहीं। तो when rat R A T films began तो हम लोग ने सब एडवर्टाइजिंग शुरू कर दिया। 2018 से हमने 100 करके शो भी डायरेक्ट किया, प्रोड्यूस किया, लिखा। <coughs> अभी we are directing and producing another show for Hotstar, उसमें एक्टिंग नहीं कर रहा हूँ। Hotstar is very kind to us, I love you, I would love to, in fact ये प्लेटफॉर्म से मैं थैंक यू बोलना चाहूँगा गौरव बैनर्जी को। He has been a real sweetheart in our life, उन्होंने uh, बहुत मदद की हमारी। देयर इज़ ऑल्सो निखिल मडोक जो तब हमारे साथ थे, 100 पे शौगातो मुखर्जी थे। तो इन लोगों ने बड़े उम्दा लोग हैं, ये बड़े बहुत खूबसूरत लोग हैं। और फिर now finally the journey has come where now I am little settled. अभी काला आया है। अच्छा, एक्टिंग वाइज तो आप जानते ही हो गए, गेसिंग एक्टिंग का काम सबको पता होता है, डायरेक्शन सब लोग किसी को पता, अच्छा तो डायरेक्टर भी है, तो इसीलिए बोलना पड़ता है इतना सारा। बट एक्टिंग में निशा के बाद आई थिंक नाम फ़ैन हुआ, फ़ैन के बाद नाम शबाना हुई, नाम श, नाम शबाने के बाद I was a little upset because कई चीज़ें जो प्रॉमिस की गई थी वो हुआ नहीं, बट ऐसे चलो ठीक है। नाम शबाना के बाद I think the biggest and the nicest thing that happened was Guilty. और फिर गिल्टी के बाद मैंने 3-4 फिल्में साइन किया और लॉकडाउन हो गया, तो फिर से वही संघर्ष शुरू था। uh, वो फिल्में उठी नहीं कभी। और देन एक दो शोज़ किए विच यू नो पॉइजन वगैरह हुए थे। I loved my role in Poison, but now after that the most proud work is Kaala, because मैंने first time I am playing a full fledged role as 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 an antagonist and with such beautiful actors. जैसे मैं बता नहीं सकता हूँ आपको how nice it was to work with with Avinash भाई एंड जितिन भाई एंड हितेन भाई and and obviously Bijoy being the genius that he is. So Kaala has been like really meaningful and a very beautiful experience. अब जाके मैं सोच रहा हूँ कि कुछ एक लाइट हार्टेड कुछ एक आ रहा है वो करूँ, और आपकी दुआ से I hopefully I keep my my basic purpose in life is like that. जो बच्चा सोचता था ना कि लोगों को एंटरटेनमेंट मिलना चाहिए, लोगों को मज़ा आना चाहिए, but at the same time there some messaging. So आप दुआ कीजिए ऐसा कुछ आता रहे। Long journey so far.
ये मतलब जो जो क्वेश्चंस मुझे पूछना था आप एक एक करके करके सब बोल दिए।
Oh no, oh shucks.
<laughs> डायरेक्टर हो ना आप, इसीलिए सब पता है, ये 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 मुझे बोलना है। लेकिन जब आप स्टार्टिंग, जैसे कि आप बचपन से ही बोले मुझे फिल्म इंडस्ट्री में जाना है, मुझे एक्टिंग करनी है एंड ऑल करना है, तो जब जा रहे थे तब ऐसा नहीं लगा था कि अरे क्या होगा, कि ऐसा मतलब नर्वसनेस ऐसा कुछ?
सो नर्वसनेस एक्चुअली एक ऐसी चीज़ है जो मुझे बचपन से होती नहीं है लाइफ में। मैं सीधा स्विमिंग पूल में कूद जाता हूँ, मुझे स्विमिंग आया नहीं आया, कोई किसी ने बोला भाई ये ले तू बोट चलाएगा? मैंने हाँ, मतलब बोट चला लूँगा मैं, क्या बात है। एक बार मैंने वैनिटी वैन थी, तो उसने बोला तू वैनिटी वैन चला लेगा?
हम्म।
हाँ, चला लूँगा। तो मैंने कर ली रिवर्स थोड़ा ऐसे ऐसा ऐसा करके। फिर एक बार मैंने वो लॉन्ग लॉरी नहीं आती, लॉरी लंबी वाली, वो बीस पच्चीस पहिए वाली, मैंने कहा हाँ मैं लॉरी भी चला लूँगा।
हाँ।
तो मैं ऐसा डरता नहीं हूँ। तो मैंने मेरी लाइफ का अप्रोच ही वो है, मैं बहुत रिलैक्स्ड आदमी हूँ और मुझे लगता है कि तकदीर लिखी हुई है। So I and I like to enjoy. तो जब मैं आया इंडस्ट्री में, लोगों का एक स्ट्रगल होता है कि आप शिट मुझे कोई काम दे दो, ये दे दो, ये दे दो, सर प्लीज़ ले लो।
यस। आप खुद ही अपना रास्ता ढूंढते गए।
नहीं, और मेरे नसीब अच्छे थे और मैंने काम, सो मैंने ऑलरेडी काम कर लिया था। मैंने like I was saying documentary बना ली थी। सो हमको मेरिट पे काम मिला। जैसे हमको मधुर, मधुर भंडारकर सर ने ट्रैफिक सिग्नल करके एक फिल्म थी, वो दी कि आप लोग मेरे साथ काम करो। सुधीर सर ने हमको दी खोया खोया चांद, पर उस साल आ, खोया खोया ये आई थी हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी। सो आशुतोष ने बोला bro Hazaaron is a very cool film, you should do this cool film. And and Khoya Khoya Chand was about the movies of the sixties, fifties and sixties. So it was a film about this film world. तो हमको थोड़ा खींचे चले गए उसमें। सो हम फिर गए, तो हमारा अंदर घुसने का जो जरिया था बड़ा आसान था इन अ वे, क्योंकि हम लोग ने इतना काम वो पहले से ही कर रखा था।
पहले से ही कर
हम लोग तो सोलह साल से बना रहे थे फिल्में, हम लोग क्लास में जाते थे और फिल्में बनाते थे। तो उस फिल्मों की वजह से हमको बॉलीवुड में एंट्री मिल गई। संघर्ष हुआ और अभी तक हो रहा है मेनली एक्टिंग में, क्योंकि एक्टिंग एक ऐसी चीज़ है जिसके लिए आ, मुझे ऐसा लगता है कि इट मेरिट ही नहीं चलता। I think you have to, और बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती है लाइफ में। नेटवर्किंग होती है, शमूजिंग होती है, लोगों से जाके कॉन्स्टेंटली मिलना पड़ता है, और मुझसे वो होता नहीं है। मैं ऐसा बना नहीं। और हम लोग ना, हम लोग हमेशा ऐसा सोचते हैं, जो कि अभी मैं सीख रहा हूँ एक्चुअली, हमको हमेशा ऐसा लगता है कि नहीं यार हमने तो अच्छा काम किया ना, मैं काला में अच्छा काम किया, कोई देखेगा और फिर फ़ोन करके बोलेगा ताहिर राजा। पर वास्तविकता में ऐसा कभी होता नहीं है।
ऐसा नहीं होता।
You have to, because people forget, इतने सारे लोग हैं, इतने सारे एक्टर्स हैं, और हमारी कैटेगरी में जैसे हम, मैं दिखता हूँ वैसे हमारे जैसे ऐसे दस पंद्रह खासे फेमस लोग हैं। तो दिल लाइक अरे यार, अरे यार ताहिर, मेरे को हुआ भी एक बार कास्टिंग डायरेक्टर मुझे देखो, अरे यार ताहिर तेरे लिए कमाल का रोल था यार, तू टच में नहीं रहता, अभी कास्ट किया, you would have been very good.
ओ।
तो मुझे <laughs> मैं बोला सर फ़ोन कर लेते यार, ऐसी भी क्या बात है, लिख दो एक्टर, एक्टर डाल के पूरी लिस्ट खोल दो समथिंग। तो now I am learning, now I am also trying, and I realise के किसी से काम मांगना कोई आपको छोटा नहीं कर देता, you know. और लोग ऐसा नहीं है कि आपको भूल जाते हैं, but out of sight out of mind is real thing. हमारे साथ भी होता है।
मेन ओटीटी प्लेटफॉर्म आ गया है, इतने सारे आर्टिस्ट आ गए उसमें तो।
Exactly, not only OTT, even फिल्मों में यार, कैसे एक, एक कास्टिंग डायरेक्टर, एक डायरेक्टर है, वो कैसे सबको याद रखेगा। होता है ना, अभी चलो अभी मैं एक ऐड बना रहा हूँ, तो ऐड में जितने मेरे टॉप ऑफ द हेड मुझे याद आए वो सारे मेरे एक्टर दोस्तों को मैंने मैसेज कर दिए, भाई तुम लोग करोगे। पर अभी जब कास्टिंग हो गई फिर मुझे याद आया, अरे यार मैंने उनको तो भूल, उनको, अरे काश मैंने उनको किया होता। एक आफ्टर थॉट होता है ना, जैसे एक बर्थडे पार्टी में वो तीन चार दोस्त कभी कभी रह जाते हैं, यू लाइक अरे यार ब्रो तू टच में नहीं रहता है यार। सो इट्स दैट. तो अभी ज़रा मैं कोशिश करता हूँ कि You know लोगों को जब मिलूँ तो बोलूँ कि कुछ हो तो बताइएगा। You know पहले कर नहीं पाता था मैं, अब अब मैं समझ गया हूँ कि इसमें कोई ऐसा नहीं है कि उनको कास्ट नहीं करना है आपको, दे जेन्युइनली फॉरगेट।